नीलाम्बुजश्यामलकोमलाङ्गं सीतासमारोपितवामभागं पाणौ महासायकचारचापं नमामि रामं रघुवंशनाथं नमामि रामं रघुवंशनाथम्। ओम तुलसी बाबा जी द्वारा रचित रामचरितमानस का श्रवण करने वाले सभी भक्तजन, एक चौपाई है बालकांड में बाबा जी ने क्या सुंदर चौपाई लिखी है कि निज कबीत कहीं लाग ननिका, सरस हो अथवा अति फीका, जे पर भनिति सुनत हर साही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। बाबा जी ने कहा है कि रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत कम ही मिलते हैं। दूसरों की बड़ाई करने वाले बहुत ही कम मिलेंगे, दूसरों की भलाई करने वाले बहुत ही कम मिलेंगे। कपटी, पापी, दुराचारी, दु दुष्विचारी तो तमाम प्रकार के मिल जाएंगे, अत्याचारी मिल जाएंगे, अन्यायी मिल जाएंगे, लेकिन भला करने वाला, सफलता दिलाने वाला, सच्चा सतगुरु कोई एक बिरला सा ही मिलेगा। बाबा जी ने इसमें कहा था कि निज कवित्व, मतलब जो इन, इन्होंने यह रामचरित मानस लिखी है, कहीं लाग न निका, हो सकता है किसी को अच्छा लगे या ना लगे, सरस हो अथवा अति फीका, सरल हो फीका हो, जैसा भी हो, लेकिन जिसने अपनी एक कविता लिखी है, जिसने जो अपनी कविता लिखता है उसको अपना चीज बहुत ही अच्छा लगता है। यह तुलसी बाबा जी ने कहा कि जे पर भनित सुनत हर साही, तेबर पुरुष बहुत जगनाही। कि दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत ही कम मिलते हैं। अपनी कवित्व पे तो, अपनी रचना पे तो सभी खुश होते हैं, लेकिन दूसरे की रचनाओं पे अगर कोई हर्षित हो, खुशी हो, उत्साहित हो, तो ऐसे बहुत ही कम मनुष्य मिलेंगे। लेकिन उनका विश्वास था कि यह कोई कवित्व नहीं है, ये कोई मेरी ही रचना नहीं थी, कि यह रामचरित मानस है, यह राम जी के भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राजा रामचंद्र भगवान जी का यह चरित्र का वर्णन किया जाएगा इस रामचरित मानस में। इसलिए यह पूरे संसार के दुखों को नष्ट करने वाला है, सुख की प्राप्ति कराएगा और दुखों को नष्ट कराएगा, पाप का शमन करेगा और पुण्य को बढ़ाएगा। यह ऐसा रामचरित मानस है।